नमस्कार, स्वागत है आपका inkhabar में। मैं हूँ उर्वशी सिंह आपके साथ। अक्टूबर का महीना शुरू हो चुका है और साथ ही हर तरफ त्योहारों की तैयारियाँ भी शुरू हो गई हैं। तो अब सबसे पहले त्योहारों का सिलसिला शुरू होगा शारदीय Navratri से। तो बता दें कि शारदीय Navratri 15 अक्टूबर से शुरू होने वाली है और 24 अक्टूबर को समाप्त हो जाएँगी। तो Navratri की तैयारियों के चलते अगर आपको अपने घर में ऐसी कुछ चीजें मिलती हैं तो आप इन्हें तुरंत अपने घर से निकाल दीजिए, क्योंकि ये आपके घर में नकारात्मकता ला सकती हैं और इससे माँ दुर्गा अम्बे भी आपसे नाराज हो सकती हैं। माँ के स्वागत के लिए लोग अपने घरों की साफ सफाई करते हैं। ऐसा माना जाता है कि माँ अम्बे उसी घर में वास करती हैं जहाँ लोग साफ सफाई रखते हैं। इसलिए घर में कलश की स्थापना करने से पहले आपको घर में अच्छे से सफाई करनी है। साथ ही ऐसी कुछ चीजें जिनसे आपकी पूजा में अड़चन आ सकता है, क्योंकि उनको अशुभ संकेत माना जाता है। तो आइए बताते हैं ऐसी कुछ चीजों के बारे में जिनको आप घर से बाहर निकालकर सकारात्मकता ला सकते हैं। माँ अम्बे पूरे 9 दिन तक घर में वास करती हैं, इसलिए आपको घर की शुद्धता पर बहुत ध्यान रखना है। आप घर में प्याज, लहसुन, मांस, मछली, अंडा या किसी भी खराब पदार्थ को निकाल दीजिए। घर में अगर कोई खंडित यानी कि टूटी हुई तस्वीर या मूर्ति हो तो उसे भी घर से बाहर निकाल दीजिए, या फिर अगर आप इन सभी मूर्तियों, तस्वीरों को चलते पानी में विसर्जित कर देंगे तो ये भी आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि ऐसी मूर्तियां या तस्वीर घर में रखने से वास्तु दोष आता है। अगर आपके घर में कोई इलेक्ट्रॉनिक का सामान खराब हो गया है या टूटे हुए बर्तन रखे हुए हैं तो उनको भी आप Navratri शुरू होने से पहले ही बाहर निकाल दीजिए या खराब चीजों को ठीक करवा लीजिए। साथ ही टूटे हुए जूते चप्पलों को भी घर से बाहर निकाल देना चाहिए, क्योंकि ऐसी चीजों से घर में नकारात्मकता आती है। घर में अगर खराब फूल या पूजा का सामान है तो उसे भी हटा दीजिए, क्योंकि अगर आप खराब चीजों का इस्तेमाल पूजा में करेंगे तो घर में नकारात्मकता का संचार होता है। साथ में ये भी ध्यान रखना जरूरी है कि अगर आपके घर में पूजा के बर्तन टूट गए हैं तो नए बर्तनों का इस्तेमाल कीजिए, या फिर गंदे हो गए हैं बर्तन तो उन्हें भी अच्छे से धोकर साफ कर लीजिए। साथ ही अगर आपके घर में कोई घड़ी खराब हो गई है या बंद पड़ी है तो उसे तुरंत बदलवा दीजिए, क्योंकि उनको अशुभ माना जाता है और साथ ही ये बुरा समय भी लाती हैं और तरक्की में भी बाधा बनती है। घर में अगर खाने पीने का सामान खराब है या बर्बाद होता है तो आपको इसका भी ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि इससे माँ रुष्ट हो जाती है और साथ ही माँ अन्नपूर्णा का भी अपमान होता है। घर में अगर किसी भी जगह पर अंधेरा है या फिर रोशनी का कोई साधन खराब हो गया है तो आप उसको भी समय रहते ठीक करवा लीजिए, क्योंकि अंधेरे को अशुभ माना जाता है। साथ ही इससे घर की सुख समृद्धि भी नष्ट होती है। इसी तरह की तमाम मान्यताओं के चलते लोग अपने घर में पूजा अर्चना करके माँ अम्बे की उपासना करते हैं। अभी तक के लिए फिलहाल इतना ही। जल्दी मिलते हैं तमाम जानकारियों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।